Hello guys, welcome to Indian Affairs I hope कि आपका आज का दिन शानदार हो and life में आपके जो भी goals और targets हैं आप उनको successfully achieve करें वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे request है कि आप हमारी वीडियो टाइम निकाल कर अराम से देखें क्योंकि टॉप 10 सेग्मेंट में हमारी एक एक अपडेट काफी important होती है इसलिए आप वीडियो को end तक देखिएगा कई सारी important updates वीडियो के end में भी होती है बढ़ते हैं आज की टॉप 10 updates की तरफ सबसे पहली update आ रही है भारत और मालदीवस को लेकर आपको याद होगा पिछले कुछ समय से भारत और मालदीवस के बीच कितनी controversy चल रही थी लेकिन भारत सरकार लगातार मालदीवस को लेकर positive approach दिखा रही है इसी कड़ी में पिछले कल भारत के परदान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ने मालदीवस के प्रेजडेंट मुहमद मिजू और मालदीवस के सबी लोगों को भारत की तरफ से इदल फितर की बदाई दी हैं और इद की बदाई देते वे परदान मंतरी मोदी ने गाएगी मालदीवस और भारत के बीच काफी पुराने समय से cultural और civilizational links है अब आप खुदी सोचेगी यहां पर भारत के लोग सोशल मेडिया के ओपर मालदीवस को बॉयकॉट करने की बाते कर रहे हैं वहां पर परदान मंतरी मोदी मालदीवस के प्रेजडेंट को पस्नल बदाई संदेश पेज रहे हैं यह साफ दर साथ है कि भारत सरकार प्रेजडेंट मोहमत मिजू के कारण मालदीवस देश के साथ अपने रिलेशन्स खराप करना बिल्कुल नहीं चाहती है क्योंकि प्रेजडेंट्स और प्रैम निस्टर्स तो आते जाते हैं और गलकों मालदीवस में भी में भी कोई और प्रेजडेंट आ जाए आज की सेकंड अपडेट आ रही है भारत की एविएशन इंडस्ट्री से संबंदित दरसल पिछले काल खबर आई है कि भारत की पसेंजर एरलाइन कंपनी इंडिगो एरलाइन्स मार्केट कापिलाइजेशन के आधार पर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एरलाइन कंपनी बन गई है इंडिगो एरलाइन्स की मार्केट कापिलाइजेशन 17.6 बिलियन डॉलस तक पहुच गई है आई भारत की इंडिगो एरलाइन्स ने अमेरिका की साओठ वेस्ट एरलाइन्स को क्रॉस करके थर्ड पुजिशन असिल कर लिये इंडिगो एरलाइनस से उपर सेकंड पुजिशन के उपर है आईलंड बेस्ट यूरोप की सबसे बढ़ी एरलाइन कंपनी रियान इर Ryanair दुनिया की 40 countries में operational है और इसकी market capitalization है 26.9 billion dollars Ryanair से उपर first position के उपर है अमेरिका की Delta Airlines जिसकी market cap है 30.4 billion dollars आपको याद दिला दूँगी पिछले साल Indigo Airlines ने Airbus Company को 500 planes का order दिया था ऐसे में जब वो 500 planes Indigo को deliver हो जाएंगे उसके बाद तो Indigo Airlines की market cap और भी तेज़ी से बढ़ेगी आज की 3rd update आ रही है Tesla Company के मालिक Elon Musk को लेकर आपके स्क्रीन के उपर एक screenshot है दरसल Elon Musk ना भी कुछी गंटे पहले एक tweet करके खुदी ये जानकारी दिये की वो भारत के प्रधान मंतरी मोदी जी के साथ मीटिंग करने का इंतजार कर रहे है माना जा रहा है कि प्रधान मंतरी मोदी के साथ उनकी ये मीटिंग Tesla Company के भारत में पहले manufacturing plant को लेकर ही होने वाली है और प्रधान मंतरी मोदी के साथ मीटिंग के बाद ही Elon Musk भारत में अपने manufacturing plant की गोशना कर सकते है अब तक इस meeting की dates finalized नहीं हुई है लेकिन माना जा रहा है कि इस मेने के end में वो प्रधान मंतरी मोदी के साथ मीटिंग करेंगे मीटिंग के लिए वो भारत की राधानी निवदाली आएंगे आज की fourth update आ रही है इंडर नेफोस को लेकर इंडर नेफोस ने फैसला कियाएगी अंडर मान निकोबार आइलाइंड के उपर जो इंडर नेफोस का बेस है उसके उपर अब maritime strike capabilities वाले fighter jets को वहाँ पर permanently deploy गिया जाएगा maritime strike capabilities का मतलब है कि ऐसे fighter jets जो सामने वाले देश के naval warships को निशाना बनाने में सक्षम हो उनके उपर ऐसी missiles, bombs होंगे जो enemy navy की frigates, destroyers, naval helicopters और बाकी naval assets को निशाना बनाएंगे इंडर नेफोस ने फैसला किया है कि अंडर मान निकोबार आइलाइंड स्वाले base के उपर इंडर नेफोस की एक squadron आपसे वहाँ पर हमेशा ही deployed रहेगी साथ में वहाँ का जो runway है उसको भी बड़ा किया जाएगा extend करके 3000 meters तक कर दिया जाएगा यानि एक तरह से इंडर नेफोस अंडर मान निकोबार आइलाइंड स्वाले अपने airbase को upgrade कर रही है इससे पहले अंडर मान निकोबार आइलाइंड के base के उपर permanent torque के उपर पूरी एक squadron को कभी भी deploy नहीं गिया जाता था और ये फैसला दर्शाता है कि इंडर नाव forces इंडर नोशन टेरिटरी में अपना दबदबाब बढ़ाने का पूरी तरह से मन बना चुकी है इस base के उपर deployment के बाद South China Sea भी इंडर नेफोस की रीच में काफी अद्दक आ जाएगा और इसे South China Sea की दूरी भी काफी कम हो जाएगी आज की 5th update आ रही है Electric Car Joint Tesla Company और Reliance Company को लेकर दो दिन पहले हमने आपको बताया था कि Elon Musk की Tesla Company भारत में अपना पहला manufacturing plant खोलने के लिए जमीन डूरी है अब ख़बर आ रही है कि Tesla Company भारत में अकेले enter नहीं करेगी कई सारे बड़े-बड़े media users ने ये रिपोर्ट किया है कि Tesla Company भारत में Reliance Company के साथ एक joint venture स्टार्ट करेगी और फिर Reliance और Tesla ये दोनों companies मिलकर उसे joint venture के तुरू Electric Cars को manufacture करेंगी इसके साथ ही रिपोर्ट से भी निकल कर आ रही है कि Tesla Company को महराश्टर की सरकार का जमीन का offer सबसे lucrative लगा है और most probably Tesla का पहला plant महराश्टर की स्टेट में होगा वैसे अभी तक चीज़ें finalize नहीं हुई है ऐसे मगर गुजराट की सरकार Tesla Company को land की कोई नई deal देती है जो महराश्टर से भी आकर शेक हो तो क्या बता Tesla Company महराश्टर से shift होकर गुजराच चले जाए आज की 6 तवरेट आ रही है भारत के crude oil imports को लेकर पिशला financial year 31 मार्च को खदम हो गया है और अब ये डेटा आ गया हैगी साल 2023 से 24 financial year में भारत ने अपना crude oil कौन-कौन से देशों से परचेस किया है और कितना परचेस किया है रिपोर्ट के मताबिक पिशले financial year में भारत का सबसे बड़ा crude oil supplier देश रा और भारत ने पिशले साल साओधी अरब से 15% अपना crude oil purchase किया था फोर्थ position के उपर था UAE यानि की United Arab Emirates और UAE से हमने अपना 6% crude oil purchase किया था UAE के बाद पांचवे नंबर के उपर था अमेरिका और हमने पिशले साल अमेरिका से भी अपना 3.5% crude oil purchase किया था टाप 5 के बाद जितने भी बाकी के suppliers हैं उन बाकी के देशों से हमने total 20.5% crude oil purchase किया था आज की 7th update आ रही है Canada और भारत को लेकर कुछ दिन पहले Canada की सरकार ने भारत के उपर आरोप लगाया था कि भारत Canada के internal affairs यानि कि उनके अंदरूनी मामलों में देखल देता है अब Canada ने यूटरन माल लिया है और Canada की intelligence agency ने रिपोर्ट किया है कि भारत नहीं बलकि China ने Canada के elections में देखल दी है Canada की intelligence agency के मताबिक साल 2019 और 2021 में Canada के अंदर वाँ पर जो general elections हुए थे उनमें भारत नहीं बलकि China ने इंटर्फेय किया था वैसे Canada की सिरकार और Canadian Prime Minister Justin Trudeau ये पिछले काफी समय से भारत के उपर baseless आरोप लगा रहे है और जब आताती है सबूत पेश करने की दोस टाइम Canada के हाथ कड़े हो जाते है आज की 8th update आ रही है भारत और इसराइल को लेकर खबर आ रही है कि पिछले कल इसराइल में भारत की embassy में इंडिन ambassador संजीव सिंगला सर ने इसराइल के labor minister याओ बैंच जूर के साथ एक meeting की है इस महीने इसराइल की authorities भारत से 1500 लोगों को fire करके इसराइल ले जा रही है इनको work visa देकर वहाँ पर jobs offer की गई है ऐसा में भारत के ambassador ने इसराइल के labor minister के साथ meeting करके इस चीज़ का मौइना किया कि क्या इसराइल की सरकार भारत के workers को किसी safe place के ओपर job दे भी रही है या फिर नहीं इसराइल में जो भारी embassy है उनको आदेश दिये गएंगी वो ये चीज़ सुनिश्चित करेंगी इसराइल की government भारत के workers को safe चगा के ओपर place करें मीटिंग में इसराइल के labor minister ने इनन अमेस्टर को brief किया कि भारत के workers की safety और security के लिए इसराइल की government ने वहाँ पर क्या क्या कदम उठाए है अब क्योंकि ये recruitment drive एक तरह से government to government हो रही है उपर से इस समय इसराइल में कही सारे fronts के उपर लगतार यूद चल रहा है इसलिए मोधी सरकार अपने देश के लोगों की security के लिए extra efforts कर रही है आज की 9th update आ रही है परधान मंतरी मोधी जी को लेकर पिशले कल परधान मंतरी मोधी ने US Media House News Week को एक interview दिया जिसमें उनने geopolitics के बारे में कई सारे सवाल लिये जब उनसे जेल में बंद पाकिस्तान के पिशले प्राइम मिनिस्टर इमरान कान के बारे में पूछा गया तो उन्होंने इंटर्विवे में साफ कहा दिया कि वो पाकिस्तान के अंधरूनी मामले पाकिस्तान के internal matters वे उनके बारे में कुछ भी नहीं बोलना चाते है इसके साथी परदान मंतरी मोदी ने ये भी का कि उन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शेवाज श्रीफ को इलेक्शन्स के बाद बदाई भी दी थी वो पाकिस्तान के साथ संबंद सुदारना चाते हैं लेकिन आतंगवाद और इंसा फ्री माहल में चाइना को लेकर उन्होंने का कि चाइना के साथ भी हम सारे मतबेद सुल जाना चाते हैं ताकि दोनों देश आगे बढ़ें इसके साथी परदान मंतरी मोदी ने का कि अमेरिका, भारत, जापान और अस्ट्रेलिया इन चारों देशों ने जो क्वैट संगटन बनाया है ये चाइना या फिर किसी भी देश को टागेट करने के लिए नहीं है बलकि ब्रिक्स, SEO की तरह ये भी लाइक माइंड़ यानि एक सोच रखने वाले देशों का संगटन है आज की 10th update आ रही है अमेरिका और रश्या को लेकर और इसमें यूक्रेन और इरान का भी लिंग है आपको याद होगा पिछले साल अमेरिका ने इरान के कुछ कार्गो शिप्स को सीज किया था जिसमें इरान की सरकार के परकार के हतियारों को यमन में उती विद्रीयों को बेज रही थी साल 2021 और साल 2023 के बीच अमेरिका ने इरान के कैई सारे कार्गो शिप्स इसी तरह से पकड़े थे जिनको उन्होंने सीज किया था और इन सारे शिप्स में 5000 AK47 Assault Rifles थी Sniper Rifles थी और 5 लाग से जादा Ammonitions के राउंड थे अब अमेरिका ने क्या किया है कि इरान के ये सारे अतियार यूक्रेन को टास्फर कर दिये हैं जिसका मतलब है कि यूक्रेन अब इरान के अतियारों को रिश्या के खिलाफ यूज़ करेगा वैसे अगर आप ये वीडियो यहां तक देख रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप हमारी वीडियो के regular viewer हैं आपसे बस एक की request रही आप हमारी हर एक वीडियो को like जरूर करें ताकि YouTube हमारी वीडियो को और लोगों को suggest करें अगर आपको हमारी वीडियो और भी इंफर्मेटिव लगती हैं तो प्लीज इनको आप अपने फ्रेंड्स या रिलेटिव के साथ टेलीग्राम ग्रूप या फिर वट्साइब ग्रूप के उपर शेयर करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोले